Welcome back दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिटेल कंपैरिजन करने जा रहे हैं महिंद्रा scorpio n के टॉप मॉडल्स यानी कि Z8 और Z8 luxury के बारे में, और आपको बताएंगे इन दोनों ही वेरिएंट्स के बीच में आपको कितने प्राइस और फीचर का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो डिटेल कंपैरिजन के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल vahan official को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए कंपैरिजन की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं दोनों के प्राइजेस और उनके डिफरेंसेस के बारे में। तो scorpio n का Z8 petrol variant आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ sixteen lakh ninety nine thousand rupees के एक्स शोरूम कॉस्ट पर मिलता है, जबकि Z8 luxury petrol के लिए आपको करीब eighteen lakh ninety nine thousand rupees ex showroom cost pay करना होगा। डिफरेंस अगर आप देखते हैं तो पेट्रोल में मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर आपको करीब 2 लाख रुपए का एक्स शोरूम कॉस्ट पर डिफरेंस देखने को मिल जाता है। इसी तरीके से बात कर लेते हैं डीजल की, तो डीजल के अंदर भी आपको सेम केस देखने को मिलता है। वहां पे क्या है, वहां पे आपको Z8 जो डीजल वाला मैनुअल ट्रांसमिशन वेरिएंट आता है उसका एक्स शोरूम कॉस्ट है seventeen lakh forty nine thousand rupees का, और Z8 luxury जो है उसका लिए आपको करीब nineteen lakh forty nine thousand rupees pay करने होते हैं। और यहाँ पर भी जो डिफरेंस आता है वो आपको 2 लाख रुपीस का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। अब बात यह आती है कि इस 2 लाख रुपीस के डिफरेंस में आपको फीचर के कौन-कौन से डिफरेंस इन दोनों ही पर्टिकुलर वेरिएंट्स के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला डिफरेंस आता है अपना सेफ्टी फीचर के अंदर। Z8 luxury variant के अंदर आपको जो है ड्राइवर ड्रोजनेस डिटेक्शन वाला जो फीचर है वो ऑफर किया गया है। ये फीचर आपको Z8 variant के अंदर नहीं मिलता है। इसी के अलावा आप अगर देखेंगे फ्रंट प्रोफाइल में तो आपको Z8 luxury variant के अंदर फ्रंट पार्किंग सेंसर और फ्रंट पार्किंग कैमरा दोनों ही अवेलेबल कराए जाते हैं, जो कि Z8 variant के अंदर आपको नहीं मिलते। वहां पे आपको सिर्फ रियर पार्किंग सेंसर और रियर पार्किंग कैमरा ही प्रोवाइड किया गया है। अगला डिफरेंस आता है स्पीकर से रिलेटेड। तो दोस्तों Z8 luxury जो वेरिएंट आता है उसके अंदर आपको सोनी का प्रीमियम 3D sound system दिया गया है, जो कि 12 स्पीकर सेटअप के साथ आपको मिलता है। यही नहीं, यहाँ पर आपको डुअल चैनल वाला जो अपना सब वूफर है वो उसके साथ ऑफर किया गया है। लेकिन दोस्तों अगर आप Z8 variant के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर जो स्पीकर सेटअप है वो कंफर्म नहीं किया गया है कि कितने स्पीकर कितने ट्विटर वगैरह आपको इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर देखने को मिलेंगे। लेकिन हाँ, सोनी का सिस्टम आपको Z8 variant के अंदर नहीं मिलेगा। स्पीकर सेटअप का एक अनुमान लगाया जाए तो मेरे हिसाब से 4 स्पीकर और 2 ट्विटर का सेटअप आपको Z8 variant के अंदर ऑफर किया जाएगा। हालांकि अभी कंफर्म नहीं है, कंफर्मेशन जैसे ही आती है इस बारे में हम आपको अपडेट कर देंगे। बाकी नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट फीचर में डिफरेंस मिलता है सीट्स के बीच में। तो जो कि सीट की एडजस्टमेंट है Z8 luxury variant में अगर आप जाते हैं तो वहां पे आपको जो है ड्राइवर वाली सीट है वो आपको पावर एडजस्टेबल दी गई है, यानी कि इलेक्ट्रिकली आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप Z8 variant में जाते हैं तो वहां पे आपको जो ये सीट है वो आपको मिलती है मैनुअल एडजस्टमेंट फीचर के साथ में। एक डिफरेंस इनके व्हील्स के अंदर भी आपको देखने को मिलता है। अगर आप Z8 luxury variant लेते हैं दोस्तों तो आपको सभी वेरिएंट के साथ, चाहे आप मैनुअल लीजिए चाहे आप ऑटोमेटिक लीजिए, 18 इंच के प्रोफाइल के साथ आपको diamond cut alloy wheels offer किए गए हैं। लेकिन प्रॉब्लम आती है किसमें, जब आप जाते हैं Z8 वेरिएंट में। यहाँ पर आप देखें तो अगर आप मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ जाते हैं Z8 वेरिएंट के अंदर तो आपको क्या है 17 इंच के प्रोफाइल के साथ steel rim with wheel cover के साथ ही ऑफर किया गया है। ऑटोमेटिक लेते हैं, ऑटोमेटिक अगर आप लेते हैं Z8 वेरिएंट के अंदर तो ही आपको एलॉय व्हील्स ऑफर किए जाते हैं, अदरवाइज मैनुअल के साथ तो आपको स्टील रिम ही दिए गए हैं, वो भी 17 इंच के प्रोफाइल के साथ में। इसी तरीके से जो इसके अंदर आपको देखा है आपने वायरलेस चार्जर भी ऑफर किया गया है अपना scorpio n के अंदर, लेकिन वो आपको सिर्फ और सिर्फ डीजल के 4 व्हील ड्राइव वाले जो वेरिएंट है ऑटोमेटिक के साथ जो आता है उसी वेरिएंट के अंदर ऑफर किया गया है। बाकी किसी वेरिएंट के अंदर आपको जो है अपना वायरलेस फोन चार्जर का ऑप्शन ऑफर नहीं किया जाता। तो दोस्तों यही डिफरेंसेस हैं, इसके अलावा बाकी सभी फीचर्स दोनों ही कार्स के अंदर आपको सिमिलर मिल जाते हैं। आने वाले दिनों के अंदर हम जो है वो डिटेल वॉक अराउंड रिव्यूज़ भी इन, इन सभी वेरिएंट्स का लेकर के आने वाले हैं, तो आपको सभी चीज़ें, आ, विद क्लिप के साथ दिखाई जाएंगी। अभी जो है जितनी इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। वीडियो कैसा लगा है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Vahan official.